Hello everyone, welcome to study zone. Haryana police के एग्जाम्स में अब advanced math के क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं, तो इसलिए जो है इस प्रकार के क्वेश्चन हम कैसे सॉल्व करेंगे ये हम इस वीडियो में देखेंगे। इसमें देखते हैं, जैसे मान लो ये क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन हम कैसे सॉल्व करेंगे। इसमें जो है x की वैल्यू आपको बतानी है। टू की power x minus one plus में टू की पावर x plus one, ये तीन सौ बीस के बराबर है, तो x की कितनी वैल्यू आएगी। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन में आपको क्या समझना है, जैसे मान लो टू की पावर x minus one है और ये टू की पावर x plus one है, यानी x है इससे एक कम है, ये x minus one और इससे एक ज्यादा क्या आएगा x plus one. यही चीज होती है, जैसे पांच, पांच में से एक गया चार और एक प्लस करोगे तो छह, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना आ जाएगा, इन दोनों का डिफरेंस कितना होता है दो, यानी इन दोनों का डिफरेंस कितना है दो, दो का डिफरेंस है। तो इसमें आप जो है टू की पावर x minus one ये इसमें कॉमन ले लोगे, इन दोनों में से टू की power x minus one common ले लोगे तो ये तो आ गया वन, क्योंकि वन से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो यही आ जाएगा। प्लस में कितना बच गया टू की पावर और कितनी बच गई टू बच गई, क्योंकि x minus one plus में टू कितना आ जाएगा x plus one, दो का डिफरेंस था। तो ये is equal to कितना है तीन सौ बीस के, तो टू की पावर x minus one ये कितना आ जाएगा दो की पावर दो जमा दो की पावर दो कितना आ गया चार जमा एक पांच, पांच is equal to तीन सौ बीस। ये किसके बराबर आ गया दो की पावर x घटा एक is equal to तीन सौ बीस बटे में ये पांच गुणा में उस तरफ जाके डिवाइड में आएगा तो बटे में पांच, इसको काटोगे तो छह पंजे तीस और छह चौक बीस, तो ये आपका आ गया चौसठ। तो ये दो की पावर में है, तो आप इसको भी जो है दो की पावर में कन्वर्ट कर दोगे तो दो की पावर ये क्या आएगा दो की पावर एक दो, दो की पावर दो चार, दो की पावर तीन। आप इसको देख सकते हैं, एक बार मैं चार्ट बना देता हूँ। दो की पावर एक दो होता है, दो की पावर दो कितना आ गया चार, दो की पावर तीन कितना आ गया आठ, दो की पावर चार कितना आ गया आठ दूनी सोलह, एक एक पावर बढ़ती जा रही है यानी एक बार दो से मल्टीप्लाई होता जा रहा है। दो की पावर पांच कितना आ गया बत्तीस और दो की पावर छह कितना आ गया चौसठ। तो ये कितना आ गया दो की पावर छह, किसके बराबर है ये दो की पावर x घटा एक के। आपको जो है सिक्स आंसर नहीं है इसका, ये है दो की पावर x घटा एक बराबर है छह के, यानी नीचे का बेस सेम है तो इनकी पावर भी सेम होगी। तो इसमें आपका क्या आएगा x घटा एक किसके बराबर है छह के, ये इस तरफ माइनस का है उस तरफ जाके प्लस का होगा, x में से एक गया बराबर है छह, तो छह जमा एक, तो x की वैल्यू कितनी आ गई सात, तो सी इसमें आपका आंसर आएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन करना है। एक क्वेश्चन और देखते हैं इस प्रकार का, दो की पावर x घटा एक जमा में दो की पावर एक्स जमा एक, ये बराबर है 640 का। एक्स की वैल्यू आपको बतानी है। आप पॉज करके एक बार क्वेश्चन को सॉल्व भी कर सकते हैं। तो इसमें जो है दो का डिफरेंस है, तो दो की पावर एक्स घटा एक आप कॉमन ले लोगे तो ये आपका आ गया एक, यहाँ पे क्या बच गया दो की पावर दो बच गई क्योंकि एक्स घटा एक, ये पावर तो आपने बाहर निकाल ली और दो पावर और बच गई, ये यहाँ पे आ गई, ये बराबर है 640 के। तो दो की पावर एक्स घटा एक ये किसके बराबर है पाँच, दो की पावर दो चार जमा एक पाँच बराबर है 640। टू की पावर एक्स माइनस वन किसके बराबर आ गया 640 बटे में पाँच। इसको कैंसिल करोगे तो पाँच एकम पाँच, एक, पाँच दूनी दस, चार और ये आपका आ गया आठ, एक सौ अट्ठाईस। तो दो की पावर एक्स घटा एक इज इक्वल टू एक सौ अट्ठाईस। तो इसको भी आप जो है दो की पावर में बदल दोगे, तो दो की पावर में बदलोगे तो दो की पावर एक्स घटा एक इज इक्वल टू दो की पावर कैसे बदलोगे, तो ये आपने देखा था दो की पावर एक दो, तो दो की पावर दो चार, दो की पावर ये आपका आ जाएगा दो की पावर सात, दो की पावर छः तक आप देख चुके थे, दो की पावर छः चौसठ, तो दो की पावर छः कितना आ गया था चौसठ, तो दो की पावर सात कितना आ जाएगा इसका दुगना एक सौ अट्ठाईस, तो दो की पावर सात आ गया ये। तो अगर बेस सेम है तो पावर भी इनकी सेम होगी, तो x घटा एक इज इक्वल टू सात, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी सात जमा एक आठ, तो इसमें आपका आंसर आ जाएगा आठ। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और मैथ के किस टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं वो टॉपिक भी लिखें, और किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Thank you.